आपके पास सैमसंग गैलेक्सी A15 है, M15 या फिर F15 कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप widgets की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। widgets यानी कि आपका ये जो स्क्रीन पे कुछ भी ऐड कर रखा है ना आपने, या आपका टूल बार, ये सर्च बार हो गया, या आपका क्लॉक हो गया, या फिर आपके फोल्डर से रिलेटेड। तो इसकी सेटिंग के लिए आप क्या करेंगे कि जैसे मान लो ये मैंने रिमूव कर दिया यहाँ से, ये सर्च बार भी रिमूव कर दिया। ऐड ऑन करने के लिए आप स्क्रीन पे टच एंड होल्ड करके रखेंगे, ये आपके होम पेज हो गए। यहाँ से कोई होम पेज आपको डिलीट करना है डिलीट कर सकते हैं, प्लस करना है तो ऐड हो जाएंगे। अब जाएंगे हम विजेट पे। विजेट पे क्लिक करके ये सारी एप्लीकेशन के शॉर्टकट्स हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि कैमरा से रिलेटेड कोई कस्टम कैमरा है वो आप ऐड ऑन कर सकते हैं। गूगल का हमें सर्च बार चाहिए तो गूगल का सर्च बार क्लिक कर लिया, ऐड कर लिया, सर्च बार आ गया। इसको आप छोटा बड़ा यहाँ पे ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको हम ले जाएंगे यहाँ पे फ्रंट पेज पे। फिर से यहाँ पे विजिट पे जाएंगे, अब क्लॉक ऐड कर लेते हैं। ये दो तीन क्लॉक है, कोई एक क्लॉक हमने ऐड ऑन कर ली, छोटा बड़ा सेट कर लिया। अब इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन आ जाता है। आप चाहो तो यहाँ पे और भी एडिशन एडिशनल सेटिंग कर सकते हैं। सेव कर लेंगे, ये देख सकते हैं हो चुका है। अब इसी टाइप से यहाँ पे और भी यहाँ पे सेंसेक्स वगैरह आपको चाहिए तो आप ऐड ऑन कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ से साइन इन कर लेंगे। अभी तो साइन इन नहीं है ना इस वजह से, जैसे कि आपका गूगल अकाउंट, गूगल अकाउंट अभी ऐड ऑन नहीं है मेरा, तो देख सकते हैं इस टाइप से आप यहाँ पे इसकी सेटिंग कर सकते हैं widgets की। I hope ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।